नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल टोटल वैकेंसी पर। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के लिए एन एम अट्ठासी सौ तिरपन के लिए महत्वपूर्ण सूचना और उसके साथ बहुत सारे अपडेट्स देखने को मिलेगा। तो जो भी एन एम अट्ठासी सौ तिरपन वाले अगर इस वीडियो को मिस करते हो तो आप बहुत बड़ी गलती कर भी सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत भर भर के यहाँ पर मैं जानकारी और इन्फॉर्मेशन दूंगा। इसी कारण से वीडियो लास्ट तक और देखिएगा, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग के साथ नॉलेजेबल वाला होने वाला है। तो चलिए ये वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ यहाँ पर ऑफिशियली नोटिस भी दिखाऊंगा, जो कि अभी आप तक आपको कोई ने नहीं दिखाया होगा। सिर्फ यहाँ पर आपको नियुक्ति पत्र के लिए यहाँ पर कुछ जानकारियाँ बताया जा रहा होगा, लेकिन मैं आप सभी को एक डिटेल्स में जानकारी बताऊंगा। तो चलिए ये वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले ये समझ लीजिए, ये जो कि जो कि पथ निर्माण विभाग मतलब कि रोड कॉन्स्ट्रक्ट विभाग द्वारा एक पत्र जो कि जारी किया गया, इसमें कि बहुत सारे यहाँ पर जानकारियाँ बताया गया। सबसे पहले बता दूं, यह भर्ती को जो कि लगभग एन एम अट्ठासी सौ तिरपन के साथ साथ ही सब कुछ इसमें प्रक्रिया चल रहा था। यहाँ पर उन लोगों का यहाँ पर जो कि जिन लोगों का भी सिलेक्शन हुआ उन लोगों का मेरिट लिस्ट जारी किया गया था। उसके बाद यह बी टी एस सी से कंडक्ट कराया गया था, ये नो डाउट इसमें कोई थी अपने को नहीं रखिएगा। यहाँ पर बी टी एस सी के माध्यम से यह बहाली को जो कि कंडक्ट कराया गया था। यहाँ पर इन लोगों के लिए जिनका भी यहाँ पर मेगा सूची में नाम आया उन सभी को यहाँ पर ज्ञान भवन में सत्ताईस नौ दो हज़ार बाईस को यहाँ पर अपराह्न तीन बजे यहाँ पर नियुक्ति पत्र लेने का यहाँ पर सुनिश्चित करने का यहाँ पर दिया गया। और आप लोगों को बहुत बड़ी जानकारी बता दूं, आप सभी को खुशखबरी बता दूं कि यहाँ पर इन सभी को यहाँ पर जो कि यहाँ पर जो कि नियुक्ति पत्र मिलने वाला है वो जो कि तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार मतलब कि स्वास्थ्य मंत्री और उप स्वास्थ्य मंत्री और मुख्यमंत्री के हाथों द्वारा मिलेगा। एक बड़ी जानकारी मैं आप लोग को बता रहा हूँ। और आज यहाँ पर आ, कुछ देर पहले ही, एक घंटा पहले ही तेजस्वी यादव ने एक ऑफिशियली तेजस्वी यादव की तरफ से एक बड़ी जानकारी आई, बिहार में नौकरियों का बाहर। आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एवं उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव द्वारा यहाँ पर मंत्री के जो कि यहाँ पर नाम बताया गया एमएलए जी के उपस्थित में यहाँ पर नवनियुक्ति पशु चिकित्सक पदाधिकारी जो कि यहाँ पर जो कि पशु चिकित्सक पदाधिकारी के लिए भी और यहाँ पर मत्स्य विभाग पदाधिकारियों को भी यहाँ पर नियुक्ति पत्र विवरणीय का काम क्रिया किया जाएगा। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर एक ही पद के लिए नहीं, बहुत सारे विभिन्न पदों पर यहाँ पर एक साथ नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। क्योंकि यहाँ पर देखिए, कोई भी नियुक्ति पत्र अगर एक दो या फिर तैंतीस या फिर कुछ भी पदों पर यहाँ पर दी जाएगी तो उतना यहाँ पर एक बवाल नहीं मचेगा, एक तरह से आप कह सकते हो एक प्रचार नहीं होगा। स्वास्थ्य विभाग और जो कि नीतीश कुमार एक बहुत बड़ा यहाँ पर कार्य कर रहे हैं, वो ये कर रहे हैं कि यहाँ पर जो भी नियुक्ति पत्र दे रहे हैं वो अपने हाथों से दे रहे हैं। इससे एज वेल एज जो कि यहाँ पर लोगों को जो कि नियुक्ति पत्र जिन्हें मिलता है उन्हें भी बहुत एक खुशखबरी होती है और जो कि जो कि दुनिया के लिए मतलब संसार में भी देखिए यहाँ पर अखबार के माध्यम से उन्हें एक तरह से विज्ञापन हुआ, बहुत सारे इन लोगों को फ़ायदा होगा। यहाँ पर देखिए ट्विटर के माध्यम से जानकारी दी, अगर यहाँ पर इन्हें पदस्थापित किया जाता, नियुक्ति किया जाता सिर्फ और सिर्फ एक इनका घर में लेटर आ जाता और इन्हें नियुक्ति मिल जाती तो उतना जो कि कह कह सकते हैं कि उतना इन लोगों का प्रचार नहीं होता। तो इन लोगों का प्रचार के लिए यहाँ पर ते, तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार यहाँ पर अपने हाथों से एक बड़ी जानकारी नियुक्ति पत्र विवरण कर रहे हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छा कार्य है फ्रेंड्स। और मैं अगर Anm अट्ठासी सौ तिरपन के लिए यहाँ पर जानकारी दूँ तो यहाँ पर Anm अट्ठासी सौ तिरपन के लिए भी मैं आप लोगों को स्पष्ट रूप से कह सकता हूँ कि यहाँ पर नियुक्ति पत्र आप सभी का भी यहाँ पर मंत्री द्वारा ही दी जाएगी। यहाँ पर स्वास्थ्य मंत्री एस वेल एस यहाँ पर आपका जो कि मुख्यमंत्री के साथ ही यहाँ पर आप लोगों का मिलेगा नियुक्ति पत्र फ्रेंड्स, ये ध्यान दीजिएगा आप सभी। अब बहुत सारे फ्रेंड्स करोगे कि सर कब मिलेगा, हम लोग तो बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूँ, यहाँ पर बहाली का बहुत ही प्रक्रिया बहुत दिन तो नहीं हुआ है। मेरिट लिस्ट जो कि बहुत सारे लोग यहाँ पर कमेंट करते हैं, मेरिट लिस्ट आए हुए लगभग डेढ़ महीने या फिर दो महीने हो गए होंगे। फाइनल मेरिट लिस्ट आया है, उसके बाद यहाँ पर ज्वाइनिंग के लिए आ, वेट कर रहे हैं। इसमें बहुत सारे फ्रेंड्स कह रहे हैं कि नहीं प्रोटेस्ट करेंगे, हम वहाँ जाएंगे यहाँ जाएंगे। अभी डेढ़ महीने हुए हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर बाड़ी बहाली है, इसी कारण से मैं आप लोग को जो कि बोल रहा हूँ कि नहीं रुकिए भी रुकिए भी, क्योंकि बड़ी बहाली है। आप ही देखिए अट्ठासी सौ तिरपन की बहुत बड़ा पद है। यहाँ पर अगर बात की चलिए मत्स्य डॉक्टर जो कि मत्स्य विभाग और विकास और पशु चिकित्सक की पदाधिकारी के भी ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ इनका है और लगभग कुछ यहाँ पर इनका है, तो लगभग एक हज़ार से दो हज़ार इन लोगों का है। अगर मान के चलिए अगला सप्ताह पिछले सप्ताह यहाँ पर जो कि भूमि संरक्षण विभाग की तरफ से वहाँ पर भी बीटीएससी के कंडक्ट कराया था भर्ती को, वहाँ पर भी उन्हें मिला, तो वहाँ पर भी लगभग दो हज़ार की संख्या में उन लोगों की भी तादाद थी। यहाँ पर अट्ठासी सौ तिरपन एक बड़ा तादाद हो जाता है, इसी कारण से थोड़ा सा टाइम तो आप सभी का लगेगा ही, ये ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स। और एक बड़ी जानकारी मैं आप लोग बता रहा हूँ, इन लोगों का भी जो कि नियुक्ति पत्र है जो उनके स्वास्थ्य मंत्री और मुख्यमंत्री द्वारा ही मिलेगा। हालांकि यह सभी का नहीं मिलेगा, एक दो का यहाँ पर मिलेगा और वहीं पर सभी को जो कि बांट दिया जाता है। ये, ये हर नहीं, ये नहीं होता कि हर लोगों का यहाँ पर मिला जाए, सभी लोगों का आठ हज़ार सोच रहे हो, आठ हज़ार का अगर देने लगेंगे तो कितना टाइम लगेगा। हाँ, आप लोग एक्सपेक्टेड डेट की बात कर रहे हो तो यहाँ पर मैं आप लोग को जानकारी बता दूँ, अक्टूबर का फर्स्ट वीक में हंड्रेड एंड टेन परसेंट यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि फर्स्ट वीक में यहाँ पर आप सभी का यहाँ पर जो कि जो कि दशहरा पूजा का यहाँ पर लगभग सभी विभाग में छुट्टी होते हैं। पंचमी से तो लगभग सभी जगह छुट्टी होती है, इसी कारण से पंचमी से जो कि छुट्टी रहती है, इसी कारण से फर्स्ट वीक में आप लोग एकदम आशा नहीं रखिए। सेकेंड वीक में थोड़ा मोड़ा आशा है, थर्ड वीक में यहाँ पर ज़्यादा आशा है और थर्ड में यहाँ पर लगभग जारी होने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं स्वास्थ्य विभाग की तरफ से। तो यही जानकारी थी इस वीडियो के माध्यम से। यहाँ पर मैं आपको एक्सपेक्टेड डेट बता रहा हूँ, कोई भी यहाँ पर ओरिजिनल डेट नहीं है। आप लोग ये समझ समझिएगा कि नहीं इस तारीख को आएगा ही। अभी आपके पास बहुत ही अभी समय लिया जा सकता है स्वास्थ्य विभाग द्वारा, क्योंकि भर्ती में भी उतना टाइम नहीं लगा। ऐसे मैं पूरा कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर ट्विटर के माध्यम से, और बहुत सारे लोग यहाँ पर ट्विटर के माध्यम से इन्हें फोर्स कर रहे हैं कि यहाँ पर अगला कि अट्ठासी सौ तिरपन का कीजिए। तो यही जानकारी थी, मिलते कोई में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you for video, धन्यवाद।